तो दोस्तों आज के पहली Update है varun dhawan की फिल्म भेड़िया को लेकर। अमर कौशिक के डायरेक्शन में बन रही कॉमेडी फिल्म भेड़िया, जिस फिल्म में varun dhawan पहले से ही फाइनल हो चुके थे, लेकिन इस फिल्म की जो हीरोइन है वो भी फाइनल कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि भेड़िया फिल्म में varun dhawan के अपोजिट हमें देखने को मिलेगी कृति सेनन। फिल्म की शूटिंग चालू होगी जनवरी 2021 से और फिल्म की रिलीज डेट अनाउंस होना अभी बाकी है। वही दोस्तों दूसरे Update है साउथ फिल्म इंडस्ट्री की तरफ से। तो दोस्तों अगर आपने रुद्रमादेवी फिल्म देखी है तो रुद्रमादेवी फिल्म में allu arjun का जो कैरेक्टर था गोन गन्ना रेड्डी, जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर रहा था। तो दोस्तों आपको बता दें कि गोन गन्ना रेड्डी जो कि एक फ्रीडम फाइटर थे, उनके ऊपर एक फिल्म बनने जा रही है और जो कैरेक्टर allu arjun ने प्ले किया था उस कैरेक्टर को प्ले करने वाले हैं नंदमुरी बालाकृष्णन। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म में नंदमुरी बालाकृष्णन गोन गन्ना रेड्डी का कैरेक्टर प्ले करेंगे। अब देखना यह है कि जिस तरह से allu arjun ने रुद्रमादेवी में गोन गन्ना रेड्डी का कैरेक्टर प्ले किया था, क्या उस तरह का लेवल नंदमुरी बालाकृष्णन मैच कर पाएंगे या नहीं। वही दोस्तों तीसरी Update है सुपरस्टार prabhas की फिल्म Adipurush को लेकर। ओम राउत के डायरेक्शन में बन रही Adipurush, जिस फिल्म के स्टार कास्ट में prabhas, ajay devgan और saif ali khan पहले से ही फाइनल हो चुके हैं, लेकिन इस फिल्म में मां सीता का कैरेक्टर कौन से एक्ट्रेस प्ले करेगी, इसे लेकर अभी तक एक बहुत बड़ा सस्पेंस बना हुआ है। कुछ रूमर्स आए थे कि इस फिल्म में जो मां सीता का कैरेक्टर है वो अनुष्का शर्मा प्ले करेगी। कुछ खबर ये भी आई थी कि अनुष्का शेट्टी, और कुछ लोगों ने तो ये भी कहा था कि इस फिल्म में शायद कीर्ति सुरेश मां सीता का कैरेक्टर प्ले कर सकती है। लेकिन दोस्तों अब आपको बता दें कि Adipurush फिल्म को लेकर एक बड़ी Update ये है कि इस फिल्म में मां सीता के कैरेक्टर के लिए कृति सेनन को अप्रोच किया गया था, लेकिन कृति सेनन ने इस फिल्म में इस रोल को करने से मना कर दिया। अब इसके पीछे की वजह क्या है ये अभी तक क्लियर नहीं हो पाई, लेकिन ये कंफर्म है कि Adipurush फिल्म करने से कृति सेनन मना कर चुकी है। वही दोस्तों अगली Update है सुपरस्टार Shahrukh Khan के फिल्म Pathan को लेकर। Pathan जो कि एक एक्शन पैक्ड फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे सिद्धार्थ आनंद और इस फिल्म में सुपरस्टार Shahrukh Khan के साथ में हमें देखने को मिलेंगे john abraham और deepika padukone. आपको बता दें दोस्तों Pathan फिल्म की जो रिलीज डेट है वो पहले रखी गई थी 2 अक्टूबर 2021, यानी कि ये फिल्म गांधी जयंती 2021 में रिलीज होने वाली थी। लेकिन दोस्तों अब अंदर से कुछ खबरें ऐसी आ रही है कि Pathan फिल्म को 2021 की दीपावली पे रिलीज किया जाएगा। अब आपको बता दूं दोस्तों 2021 की दीपावली पे Akshay kumar की फिल्म रक्षाबंधन पहले से ही अनाउंस हो चुकी है। तो अब देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि अगले साल दिवाली के मौके पर Shahrukh Khan और Akshay kumar की दोनों की फिल्मों का क्लेश होता है तो कौन से सुपरस्टार की फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बाजी मारती है। वही दोस्तों अगली Update है Tiger Shroff की फिल्म heropanti2 को लेकर। 2014 में Tiger Shroff की डेब्यूट फिल्म आई थी जिसका नाम था हीरोपंती। अब उस फिल्म का सीक्वल पूरे 7 साल बाद बनने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें 2 को डायरेक्ट करने वाले हैं अहमद खान और इस फिल्म में Tiger Shroff के अपोजिट जो हीरोइन रहेगी वो फाइनल हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि heropanti2 में Tiger Shroff के साथ हमें देखने को मिलेगी tara sutaria. Tara sutaria इससे पहले Tiger Shroff के साथ में स्टूडेंट ऑफ the year 2 में भी नजर आ चुकी है। फिल्म की शूटिंग स्टार्ट होनी है दिसंबर 2020 से और फिल्म की जो रिलीज डेट है वो शायद 2021 रखी गई है। हालांकि 2021 में किस दिन रिलीज होगी यह अभी तक ऑफिशियल कंफर्म नहीं है। तो दोस्तों आज की आखिरी Update है Bobby Deol के अगले प्रोजेक्ट को लेकर। जी हाँ दोस्तों, इन दिनों Bobby Deol के पास फिल्में और वेब सीरीज एक के बाद एक लाइन से लगती जा रही है। इसी साल Bobby Deol हमें क्लास ऑफ 83 में नजर आए, उसके बाद उनके आश्रम वेब सीरीज भी एक बड़ी ब्लॉकबस्टर रही थी। लेकिन दोस्तों अब Bobby Deol के हाथ में एक और बड़ा प्रोजेक्ट लग चुका है। आपको बता दें दोस्तों, Bobby Deol के अपकमिंग फिल्म जिसका नाम है Love Hostel, जिस फिल्म को प्रोड्यूस करने वाले हैं Shahrukh Khan. इस फिल्म में Bobby Deol के साथ हमें देखने को मिलेंगे विक्रांत मैसी और साथ ही साथ नजर आएगी सानिया मल्होत्रा। बता दूं दोस्तों, Bobby Deol की फिल्म Love Hostel की शूटिंग शुरू होगी 2021 की फरवरी से। फिल्म की जो रिलीज डेट है वो अभी तक कंफर्म नहीं है।